दोस्तों नमस्कार, दोस्तों किशोर बात कर रहा हूँ। दोस्तों आज प्ले स्टोर पे अपडेट आ चुका है, तो आप लोग एप्लीकेशन को अपडेट कर लें ताकि आपका एप्लीकेशन और भी फास्ट चले। और दोस्तों इस अपडेट के साथ कंपनी ने कुछ सिक्योरिटी भी बढ़ाई है अपनी नेक्समनी एप्लीकेशन की। तो दोस्तों जैसे ही आप अपडेट करेंगे, एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपको पाँच डिजिट का पिन डालना होगा, ठीक है। पाँच डिजिट का पिन सर जो आपने या तो बनाया होगा या पहले से आपका बना हुआ होगा, ठीक है, वही पिन आपको डाल के लॉगिन करना। अब बहुत सारे पर्सन की ये प्रॉब्लम होगी कि सर मुझे तो पिन याद नहीं है। अगर आपको पिन याद नहीं है तो उस सिचुएशन में आपको क्या करना है वो मैं इस वीडियो में आप लोगों को लाइव दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों मैंने एप्लीकेशन ओपन कर लिया था, तो शायद मेरा अभी पिन नहीं मांगेगा। जैसे ही आप अपडेट करके और एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको पिन मांग लेगा, आपको पिन डालना पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे जैसे मान लीजिए मैं वॉलेट को ओपन करता हूँ तो यहाँ पे मुझे पिन डालना पड़ता है, ठीक है। पहले तो ये होता था यहाँ वॉलेट वगैरह को हम ओपन करते थे तो पिन डालना होता था। अभी आप जैसे ही अपडेट करके एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो वहाँ पे भी आपसे पिन पूछ सकता है। मेरे से पूछा था तो अभी मेरे पास दो तीन पर्सन का व्हाट्सएप भी आ चुका है कि सर मैं पिन भूल चुका हूँ तो मैं क्या करूँ। तो उन लोगों को मैं ये वीडियो में बताने की कोशिश करूँगा कि आपको करना क्या है। आपको सिंपल एप्लीकेशन को मोबाइल से हटा देना है। अपने मोबाइल से एप्लीकेशन को सबसे पहले आपको डिलीट मार देना है, ठीक है। यहाँ से एप्लीकेशन को आपको डिलीट मार देना है। मान लीजिए आपके पास पिन नहीं है, आप पिन भूल चुके हैं, तो आपको एप्लीकेशन को डिलीट मार देना है। फिर प्ले स्टोर से आपको एप्लीकेशन फिर से डाउनलोड करना है, ठीक है। जैसे ही डाउनलोड करके आप एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो पहले मैं यहाँ से देखिए लॉग आउट इसको कर देता हूँ। मैंने एप्लीकेशन को लॉग आउट कर दिया, ठीक है। क्योंकि जब तक हम एप्लीकेशन के अंदर नहीं पहुंचेंगे पिन हमारा चेंज नहीं होगा, और पिन हम भूल चुके हैं तो पिन डालें कहाँ से। तो दोस्तों आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना यूज़र नेम डालना है। तो यहाँ पे मैं अपना यूज़र नेम डाल देता हूँ। ये मैंने यूज़र नेम डाल दिया, नीचे मैं अपना पासवर्ड डाल देता हूँ। ये यूज़र नेम एंड पासवर्ड मैंने डाल दिया है। यहाँ से मैं लॉगिन पे क्लिक कर देता हूँ। एक ओटीपी आएगा, ये देखिए ओटीपी आ चुका है, मैं डाल देता हूँ अड़तीस इक्यावन, अड़तीस इक्यावन, ठीक है, और सबमिट कर देता हूँ। ये देखिए मेरा एप्लीकेशन ओपन हो चुका है, ठीक है। इस तरीके से आपको एप्लीकेशन को ओपन कर लेना। अब आप अंदर पहुँच चुके हो, अभी आपको अपना जो सिक्योरिटी पिन था उसको आपको चेंज कर लेना है। यहाँ प्लस के आइकन पे आपको क्लिक करना है, नीचे जो प्लस का आइकन है इस पर आपको क्लिक करना है यहाँ पे, ठीक है।
यहाँ पे आपको प्लस के आइकन पे क्लिक करना है। ऊपर देखिए generate new pin, generate new pin पे आपको क्लिक कर देना है, क्योंकि आप तो पिन भूल चुके हैं तो आपको पिन बनाना है यहाँ से। तो यहाँ पे मैं जनरेट न्यू पिन पे क्लिक कर देता हूँ। अब नीचे एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा जनरेट न्यू पिन, ठीक है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। एक रुपया आपका यहाँ से डिडक्ट होगा पिन जनरेट करने का, ठीक है। तो ओके पे आप क्लिक कर देंगे। अगर आपके पास वॉलेट में पैसा भी नहीं है तो आप किसी से भी एक रुपया मांग सकते हैं कि सर मेरे वॉलेट में एक पैसा ट्रांस एक रुपया ट्रांसफ़र कीजिए। एक रुपया उस बंदे के मोबाइल नंबर पे ही चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं ओके पे क्लिक कर देता हूँ। आपको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, बाकी मुझे चेंज नहीं करना है। यहाँ ओके पे मैंने क्लिक कर दिया, एक ओटीपी आएगा, मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा। ये ओटीपी आ गया, यहाँ पे मैं ओटीपी डालता हूँ दस अट्ठासी, सबमिट कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे आप अपनी इच्छा के अनुसार कुछ भी पिन डाल सकते हैं, जैसे मैं कुछ भी डाल लेता हूँ, ठीक है। पाँच अंक का पिन डाल दीजिए, जैसे मैंने ये डाल दिया, ठीक है। यहाँ पे मैं ये डाल देता हूँ, ठीक है। सेम पिन डालना है, ये नहीं डालना है। जैसे मैं एग्जांपल के लिए आपको बता रहा हूँ, जो पिन आप ऊपर डाल रहे हैं, ठीक है, जो पिन आप यहाँ पे डालेंगे वही पिन आप नीचे डालेंगे, ठीक है। यहाँ पे जो पिन डालेंगे पाँच अंक का, वही पिन आपको यहाँ पे डालना है। ये डालने के बाद आपको नेक्स्ट कर देना है, आपका पिन जनरेट हो जाएगा। फिर उसी पिन से आपको जब आप लॉगिन करेंगे बार बार तो इसको लॉगिन करना है। ये हमारी सेफ्टी के लिए कंपनी ने ये पिन वहाँ पे भी लगा दिया है, और अंदर तो पहले भी था लेकिन ये वहाँ पे भी लगा दिया। तो बहुत सारे पर्सन को ये प्रॉब्लम आने वाली है कि वो जैसे ही एप्लीकेशन को अपडेट करेंगे, ओपन करने की कोशिश करेंगे तो वहाँ पे उनको पिन मांग लेगा। अब पिन उनको बेचारों को पता नहीं है तो वो एप्लीकेशन के अंदर नहीं घुस पाएंगे, अंदर नहीं घुस पाएंगे तो वो पिन चेंज नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए मैं आप लोगों को बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर ऐसी सिचुएशन आपके पास भी बने तो आप पहले एप्लीकेशन को डिलीट कर दीजिए, फिर अपने आईडी एंड पासवर्ड्स को लॉगिन कर लीजिए। ओके दोस्तों, ऑल the best.